ओके, तो अभी हम डिस्कस करेंगे और एक तरह के टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है Domain name. तो ये Domain name क्या है, Domain name हम किसको बोलते हैं? तो जैसे कि हम जानते हैं एक पर्टिकुलर नेटवर्क में, INTERNET में किसी भी कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होने के लिए उस पर्टिकुलर कंप्यूटर का आईपी एड्रेस हमें पता होना जरूरी है। अगर उस पर्टिकुलर कंप्यूटर का आईपी एड्रेस हमें नहीं पता तो उस कंप्यूटर के साथ हम कनेक्ट नहीं हो सकते, और कनेक्ट नहीं हो सकते तो उस कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेशन ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकते। बट अब इतने सारे कंप्यूटर्स हैं, इतने सारे कंप्यूटर्स में इतने सारे वेबसाइट्स हैं, तो इतने सारे कंप्यूटर्स का आईपी एड्रेस याद रखना प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए एक नया सिस्टम डेवलप किया एक कंपनी, एक ऑर्गेनाइजेशन ने, जिसका नाम है ICANN। तो इस ऑर्गेनाइजेशन ने एक नेमिंग सिस्टम डेवलप किया जहां पे हम कुछ कंप्यूटर्स को क्या कर सकते हैं, जिन कंप्यूटर से हम इंफॉर्मेशन एक्सेस करना चाहते हैं उन कंप्यूटर्स को कुछ यूनिक नेम प्रोवाइड कर सकते हैं, जिन यूनिक नेम्स को हम बोलते हैं domain name. Domain names are the unique name which is provided to some specific web servers to connect with them easily. कुछ कंप्यूटर्स के साथ इजीली कनेक्ट होने के लिए जो यूनिक नेम्स हमें प्रोवाइड करता है हमें ICANN ऑर्गेनाइजेशन, उस यूनिक नेम को हम बोलते हैं डोमेन नेम्स। सो जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि एक Website का एग्जांपल लेते हैं हम यहाँ पे D H E Odisha dot N I C dot in. So यहाँ पे ये एक Domain name है। इस पर्टिकुलर Domain name को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, ये पर्टिकुलर Website का इंफॉर्मेशन जिस कंप्यूटर में है उस कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होके इस पर्टिकुलर Website का इंफॉर्मेशन हमारे कंप्यूटर में इजीली हम एक्सेस कर सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होने के लिए हमें यहाँ पे इस पर्टिकुलर कंप्यूटर की आईपी एड्रेस अगर हमें नहीं पता तो भी इस पर्टिकुलर कंप्यूटर का Domain name यूज करके हम इजीली कनेक्ट कर पा रहे हैं। सो Domain name हमें क्या करता है, एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि आईपी एड्रेस अगर हमें कंप्यूटर का नहीं पता तब भी अगर उस पर्टिकुलर कंप्यूटर का Domain name हमें पता है तो Domain name को यूज करके हम उस, हम उस कंप्यूटर के साथ इजीली क्या हो सकते हैं, कनेक्ट हो सकते हैं। Okay, so different type of domain names है। <coughs> Domain name में जो मेन पार्ट है ये है Domain name का डिफरेंट पार्ट है। सो, जो मेन पार्ट है Domain name का उसको हम बोलते हैं top level domain. Okay, shortcut में इसको हम क्या बोल सकते हैं, उसको बोल सकते हैं टीएलडी। और ये क्या है, this is the sub domain of dot in and this is the sub domain of NIC. Okay, तो टोटल एक Domain name है। टोटल Domain name में ये है टॉप लेवल डोमेन, ये है सब डोमेन किसका, इसका, और ये है सब डोमेन इसका। ओके, तो जितने भी टॉप लेवल डोमेन्स हैं उसको मेनली डिवाइड किया गया है दो पार्ट में। Okay, so first part is generic top level domain and the second type is country code top level domain. So किस तरह के हम टॉप लेवल डोमेन को जेनरिक टॉप लेवल डोमेन बोलते हैं, जिस तरह के Domain name का एक्सटेंशन तीन लेटर वाला होता है, जैसे कि dot com, dot G O V dot E D U तीन लेटर वाले जितने भी एक्सटेंशन हैं सारे, मतलब कोई भी Website के एंड में अगर तीन लेटर वाला कोई एक्सटेंशन है उसको हम बोलेंगे जेनेरिक टॉप लेवल डोमेन। और अगर किसी भी तरह के टॉप लेवल डोमेन, मतलब किसी भी तरह के टॉप लेवल डोमेन में दो लेटर वाला एक्सटेंशन होते हैं, जैसे कि डॉट इन, उसके बाद dot A U, dot P K, ऐसे दो लेटर्स वाले एक्सटेंशन अगर हैं तो उस तरह के डोमेन को हम बोलेंगे country code top level domain. तो generic top level domain and country code top level domain के अलावा ऐसे और भी कुछ Domain नेम्स हैं जिनको हम बोलते हैं अल्टरनेटिव Domain name. जिस तरह के टॉप लेवल डोमेन्स में हमारे एक्सटेंशन जो है वो तीन लेटर से ज्यादा होते हैं, जैसे कि डॉट इन्फो और dot aero, dot C O P, ऐसे more than three letter of extension को हम क्या बोलते हैं, अल्टरनेटिव Domain name बोलते हैं। ओके, सो अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है DNS. सो DNS का फुल फॉर्म क्या है? DNS का फुल फॉर्म है domain name system. So domain name system या फिर इसको हम Domain name सर्वर भी बोल सकते हैं। तो ये एक ऐसा सर्वर है, ये फिर ये एक ऐसा कंप्यूटर है जो कि हमें अलाउ करता है एक पर्टिकुलर Domain name का कॉरेस्पॉन्डिंग आईपी एड्रेस हमें प्रोवाइड करने के लिए। सपोज मुझे एक पर्टिकुलर कंप्यूटर का Domain name पता है, तो उस पर्टिकुलर Domain name का कॉरेस्पॉन्डिंग आईपी एड्रेस जो है, आईपी एड्रेस को मैप करने के लिए या फिर Domain name से आईपी एड्रेस को कन्वर्ट करने के लिए हम जिस सर्वर को यूज करते हैं उस पर्टिकुलर सर्वर को हम बोलते हैं DNS server. So DNS is a server which is mainly used to convert और map a particular domain name into its corresponding IP address. Okay, so पता चला DNS क्या है? DNS एक सर्वर है जिसको हम मेनली यूज करते हैं। क्यों? कोई भी एक पर्टिकुलर Domain name अगर यूजर इनपुट करता है उसको उसके कॉरेस्पॉन्डिंग आईपी एड्रेस में मैप करने के लिए या फिर कन्वर्ट करने के लिए। सो DNS जो एक पर्टिकुलर Domain name को उसके कॉरेस्पॉन्डिंग आईपी एड्रेस में मैप करता है या फिर कन्वर्ट करता है, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? Domain name resolution. So domain name server का काम है कि यूजर के द्वारा इनपुट किया गया आईपी Domain name को कन्वर्ट करेगा या फिर मैप करेगा उसके कॉरेस्पॉन्डिंग आईपी एड्रेस में, जिस प्रोसेस के द्वारा उस प्रोसेस को हम बोलेंगे Domain name रिजोल्यूशन। अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है मैक एड्रेस। सो मैक का फुल फॉर्म है मीडिया एक्सेस कंट्रोल। जैसे कि कुछ देर पहले हमने पढ़ा आईपी एड्रेस के बारे में। So IP address are the addresses which is provided to all the computers which are connected in a network to identify them uniquely. तो आईपी एड्रेस क्या है, मैंने हमने ऑलरेडी पढ़ा है। सो मैक एड्रेस क्या है? MAC addresses are the unique addresses which is provided to each and every computer, uh, during the time of manufacturing. Okay, जब हम एक कंप्यूटर को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, बना रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, उसी वक्त ही हर एक कंप्यूटर्स को जो यूनिक एड्रेस प्रोवाइड करता है उस एड्रेस को हम बोलते हैं मैक एड्रेस। और एक पर्टिकुलर कंप्यूटर का मैक एड्रेस कभी भी चेंज नहीं होता, हमेशा फिक्स्ड रहता है। बट जैसे कि आईपी एड्रेस अगर हम नेटवर्क चेंज करते हैं तो आईपी एड्रेस भी चेंज होगा।
बट मैक एड्रेस कभी भी किसी भी कंप्यूटर का चेंज नहीं होता, चाहे हम उसको किसी भी नेटवर्क में कनेक्ट कर दें। जैसे कि आईपी एड्रेस का साइज कितना था, 32 बिट बाइनरी फॉर्म में, तो मैक एड्रेस का साइज है 48 बिट बाइनरी फॉर्म में। और हेक्साडेसिमल फॉर्म में अगर रिप्रेजेंट करें हम एक मैक एड्रेस को, तो उसको हम 12 डिजिट हेक्साडेसिमल नंबर में इजीली रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो, जैसे कि आईपी एड्रेस का फॉर्मेट था 4 ऑक्टेट, ओके, वैसे ही मैक एड्रेस का फॉर्मेट क्या है, M M M M M M, then S S S S and S S. M M M M M M means this represent the manufacturer ID, means जो मैन्युफैक्चरर कंपनी इसको बना रहा है उसका ID. Then S S S S S S represent the serial ID. उस पर्टिकुलर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के द्वारा कितना नंबर वाला प्रोडक्ट ये है उसको यूनिक नंबर रिप्रेजेंट करने के लिए रिप्रेजेंट करता है सीरियल आईडी। तो ये टोटल एक मैक एड्रेस है और मैक एड्रेस को हम रिप्रेजेंट करते हैं मेनली दो पार्ट में। तो first part represents the manufacturer ID and the second part represent the serial ID. Okay, so पता चला मैक एड्रेस क्या है और मैक एड्रेस का फॉर्मेट क्या है, एक मैक एड्रेस का साइज क्या है। मैक एड्रेस कभी भी चेंज नहीं होता, हमेशा परमानेंट या फिर फिक्स रहता है। अभी आते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है ARP and RARP। So ARP का फुल फॉर्म क्या है, एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल। RARP का फुल फॉर्म है reverse address resolution protocol. So ARP और एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल का काम क्या है, अगर हमें एक पर्टिकुलर कंप्यूटर का आईपी एड्रेस पता है, आईपी एड्रेस से हमें उसका मैक एड्रेस जानना है, तो आईपी एड्रेस से मैप, मैक एड्रेस को मैप करने के लिए हम यूज करते हैं जिस तरह के प्रोटोकॉल, उसे बोलते हैं ARP। एंड मैक एड्रेस से आईपी एड्रेस को मैप करने के लिए यूज करते हैं जिस तरह के प्रोटोकॉल, उसे बोलते हैं RARP। ओके, अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है Web page. Web page क्या है? Web pages are the pages which is available on internet to provide some information to the user. User को INTERNET में पेजेस के फॉर्म में इंफॉर्मेशन जो हमें प्रोवाइड किया जाता है, उस तरह के इंफॉर्मेशन को हम बोलते हैं web page. Okay, so web page हम बनाते हैं कैसे हैं? Web page हम बनाते हैं by using HTML language. HTML language use करके हम बनाते हैं Web page, और Web page में हम different type of text, images, audio, video, ऐसे सारे डिफरेंट टाइप ऑफ, uh, डॉक्यूमेंट्स, ऐसे डिफरेंट टाइप ऑफ, uh, टॉपिक्स हम ऐड करके क्या कर सकते हैं, INTERNET के माध्यम से जिस भी तरह के यूजर्स को हम प्रोवाइड करना चाहते हैं इजीली प्रोवाइड कर सकते हैं। तो Web page क्या है पता चला। कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस क्या है? Collection of more than one web pages is called website. Website हम सब देखे हैं, INTERNET में Website देखते हैं तो एक पर्टिकुलर Website में more than one web pages होता है। More than one web pages को लेके बनता है जो, उसको हम बोलते हैं Website. और जिस एड्रेस के थ्रू हम उस Website को ओपन कर सकते हैं उस पर्टिकुलर एड्रेस को हम बोलते हैं Website एड्रेस। ओके, तो अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में जिसका नाम है Web server. Web server किसको बोलते हैं? Web server is the main computer in which all the information of a particular website is stored. That particular main computer is called web server. So web server is the main computer. Web server एक मेन कंप्यूटर है जिस कंप्यूटर में एक पर्टिकुलर Website का सारा डॉक्यूमेंट, सारा इंफॉर्मेशन स्टोर होके रहता है। समझ आ गया?
तो अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है W W W. W W W का फुल फॉर्म है वर्ल्ड वाइड वेब। तो ये WWW क्या है? जैसे कि आप कोई भी Website देखे होंगे, हर Website में जैसे भी करके WWW यूज किया जाता है। तो ये INTERNET क्या है और WWW क्या है? INTERNET बस एक कनेक्शन है जो कि होल वर्ल्ड के जितने भी नेटवर्क्स हैं सारे नेटवर्क्स के बीच क्रिएट करता है। ओके, बट WWW क्या है? WWW एक टेक्नोलॉजी है जो कि होल वर्ल्ड में जितने भी नेटवर्क्स हैं सारे नेटवर्क के बीच इंफॉर्मेशन शेयर करने में मदद करता है। INTERNET का काम है कनेक्शन एस्टेब्लिश करना, WWW का काम है इंफॉर्मेशन को होल वर्ल्ड में सारे नेटवर्क्स के साथ शेयर करना। कोई भी Website अगर आप यूज करते हो, हर Website के इंफॉर्मेशन को अगर आप बाकियों के साथ शेयर करना चाहते हो तो आपकी Website के स्टार्टिंग में आपको WWW use करना जरूरी है। सो बाय डिफॉल्ट जो प्रोटोकॉल यूज करता है WWW वो है HTTP। HTTP protocol के अलावा बाकी किसी भी तरह का प्रोटोकॉल इजीली यूज कर सकता है WWW, but by default default protocol जो है WWW का वो है HTTP protocol. Okay, अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है Web browser. Web browser हम सब यूज करते हैं हमारे मोबाइल फोन्स में, कंप्यूटर्स में। क्यों यूज करते हैं? INTERNET को एक्सेस करने के लिए। सो Web browser क्या है? Web browser एक एप्लीकेशन है, एक सॉफ्टवेयर है, जिस सॉफ्टवेयर या फिर एप्लीकेशन को यूज करके हम INTERNET को हमारे डिवाइस में इजीली एक्सेस कर सकते हैं। सो INTERNET को हमारे डिवाइस में एक्सेस करने के लिए जिस तरह के एप्लीकेशन, जिस तरह के सॉफ्टवेयर को हम यूज करते हैं, उस तरह के एप्लीकेशन, उस तरह के सॉफ्टवेयर को हम बोलते हैं web browser. So different type of web browsers हैं। एग्जांपल जैसे कि Google Chrome, Mozilla Firefox, UC browser, Opera Mini, all these are some examples of web browser. अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है Search engine. Search engine जैसे कि गूगल Search engine हम यूज करते हैं different type of information search करने के लिए। सो Search engine क्या है? Search engine भी एक तरह का एप्लीकेशन या फिर सॉफ्टवेयर है जिसको यूज करके हम क्या कर सकते हैं, INTERNET में जितने भी इंफॉर्मेशन हैं, जिस भी तरह का इंफॉर्मेशन हम चाहते हैं उसी तरह का इंफॉर्मेशन हम कीबोर्ड में टाइप करके क्या कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। तो Search engine एक तरह का एप्लीकेशन, एक तरह का सॉफ्टवेयर है जिसको यूज करके हम क्या कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन को सर्च कर सकते हैं। तो सर्चिंग, कोई भी Search engine अगर हम यूज करते हैं तो वो तीन स्टेप में अपने सर्चिंग प्रोसेस को परफॉर्म करता है। क्या है वो तीन steps? First step is web crawling. Web crawling process का काम है कि जिस टॉपिक को लेकर हम सर्च कर रहे हैं उस टॉपिक के रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन INTERNET में अवेलेबल है उसको इकट्ठा करना। इकट्ठा करने के बाद नेक्स्ट प्रोसेस इज इंडेक्सिंग। किस इंफॉर्मेशन को आगे दिखाना है, किस इंफॉर्मेशन को पीछे दिखाना है, उसको अरेंज करना सेकंड प्रोसेस है जिसको बोलते हैं इंडेक्सिंग। फिर थर्ड प्रोसेस है सर्चिंग, जहां पे हम क्या करेंगे, इंडेक्सिंग करके हमें इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड करने के बाद एक एक Website को ओपन करके इंफॉर्मेशन को सर्च करने की प्रोसेस को बोलते हैं searching. This is the three step. ये थ्री स्टेप को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, Search engine के थ्रू जिस तरह का इंफॉर्मेशन हम चाहते हैं उसी तरह का इंफॉर्मेशन सर्च करके इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ओके, तो अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है ईमेल। ओके, तो अभी हम डिस्कस करते हैं ईमेल के बारे में। तो ईमेल का फुल फॉर्म क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मेल। तो ये क्या है? ये एक टेक्नोलॉजी है जिस टेक्नोलॉजी के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, मेल या फिर अगर किसी मतलब जैसे कि पुराने जमाने में INTERNET का सर्विस नहीं होता था तो हम मेल या फिर कुछ भी चिट्ठियाँ किसी के पास भेजते थे तो कब पहुंचेगा, पहुंचेगा या नहीं, सिक्योर है या नहीं, हमें नहीं पता था। बट अगर हम किसी के पास इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के थ्रू मेल भेजते हैं तो वो लिमिटेड टाइम के अंदर सिक्योरली वो मैसेज उसके पास जाके पहुँच जाता है। तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के थ्रू INTERNET के माध्यम से आ, मेल या फिर मैसेजेस किसके पास भेजने के लिए हम जिस तरह के टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं उसको हम बोलते हैं email. Okay, so email is an electronic technology that is used to send or receive the document electronically. Electronically कोई भी मेल को सेंड करने के लिए, मेल को रिसीव करने के लिए हम जिस तरह के टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं उसे बोलते हैं ईमेल टेक्नोलॉजी। ओके, ये एक हाई स्पीड ट्रांसमिशन टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू हम हाई स्पीड में बहुत ही कम टाइम में जिसके पास चाहें उसके पास मेल भेज सकते हैं। जिस टेक्निक के थ्रू हम जिसके पास चाहें text messages, audio messages, video messages easily transmit कर सकते हैं। सो मेल मैसेजेस भेजने के लिए ईमेल टेक्नोलॉजी को यूज करने के लिए हर एक यूजर का खुद का खुद का ईमेल एड्रेस या फिर ईमेल अकाउंट होना जरूरी है। जैसे कि अगर मैं किसी के पास मेल भेजना चाहता हूं तो मेरा, मेरा एक मेल अकाउंट होना जरूरी है। अगर मेरा मेल अकाउंट नहीं है तो मैं किसी का किसी के पास मेल नहीं भेज सकता, और जिसके पास मैं मेल भेज रहा हूं उसका भी मेल अकाउंट होना जरूरी है। हर एक यूजर का यूनिक मेल अकाउंट होना जरूरी है, जिस मेल अकाउंट को हम बोलते हैं मेल एड्रेस। जैसे कि मैं यहाँ पे अगर लिख रहा हूँ A B C at the rate Gmail dot com, तो ये एक मेल अकाउंट है और ये एक यूनिक एड्रेस है, जिस एड्रेस को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, किसी के पास मेल भेज सकते हैं, या फिर हमारा एड्रेस यूज करके हमारे पास कोई इस मेल एड्रेस को यूज करके क्या कर सकता है, हमारे पास मेल इजीली भेज सकता है। ओके, तो पता चला। तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर मेल एड्रेस में ये फर्स्ट पार्ट जो है, ये फर्स्ट पार्ट है यूजर नेम, ये है एट the rate symbol जो कि यूजर नेम को सेपरेट करता है उस पर्टिकुलर Domain name से। ये सेकंड पार्ट है Domain name, फर्स्ट पार्ट है यूजर नेम, और उनको सेपरेट करता है यहाँ पे एट द रेट सिंबल। और जब भी हम ईमेल एड्रेस बनाते हैं तो ईमेल एड्रेस में वो हमें अलाउ नहीं करता ब्लैंक स्पेसेस। ओके, और इलेक्ट्रॉनिक मेल टेक्नोलॉजी यूज करता है मेनली तीन तरह का protocol, SMTP protocol, IMAP protocol and POP protocol. SMTP protocol use करके हम क्या कर सकते हैं, सेंडर से सर्वर के पास या फिर सर्वर से सर्वर के पास मेल को ट्रांसफर कर सकते हैं, और सर्वर से रिसीवर के पास मेल को ट्रांसफर करने के लिए हम यूज करते हैं आईएमएपी प्रोटोकॉल और पॉप प्रोटोकॉल। ओके।
तो नॉर्मली उसके बाद पता चला ईमेल क्या है और ईमेल कैसे हम सेंड कर सकते हैं, वो तो हमें पता है क्या है डिफरेंट स्टेप्स मेल सेंड करने के लिए। अभी आते हैं और कुछ टॉपिक्स के बारे में, जैसे कि एसएमएस। एसएमएस का फुल फॉर्म है short message service. So short message service एक ऐसा सर्विस टेक्निक है जिसको मेनली यूज करते हैं मोबाइल फोन्स में, एक पर्टिकुलर मोबाइल फोन से और एक मोबाइल फोन के पास मैसेजेस भेजने के लिए। सो फर्स्ट टाइम जब इस तरह का टेक्निक निकला था तो ये हमें अलाउ करता है at a time only maximum to maximum 160 character वाला लेंथ का मैसेज भेजने के लिए। बट आजकल टेक्नोलॉजी का यूज बढ़ते बढ़ते ये हमें अलाउ करता है at a time maximum to maximum at a time 106, 1600 वाला एक कैरेक्टर वाला लेंथ वाला मैक्स मैसेज को एक पर्टिकुलर मोबाइल से और एक मैसेज मोबाइल को भेजने के लिए। सो एसएमएस सर्विस एक ऐसा सर्विस है जिसको मोबाइल फोन्स में यूज करते हैं एसएमएस या फिर मैसेजेस भेजने के लिए, शॉर्ट मैसेजेस को भेजने के लिए। अभी आते हैं वॉइस मेल के बारे में। सो वॉइस मेल क्यों यूज करते हैं, जैसे कि व्हाट्सएप आप सब यूज करते होंगे, वहां पे एक देखे होंगे वॉइस मैसेज को रिकॉर्ड करके भेजने के लिए एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, उसको बोलते हैं voice mail. So voice mail means it is a communication service. ये एक ऐसा कम्युनिकेशन सर्विस है जहां पे हम सेंडर से रिसीवर के पास हमारे वॉइस मैसेजेस को क्या कर सकते हैं, भेज, भेज सकते हैं INTERNET के माध्यम से। Okay, voice mail is a communication service in which a sender can send voice message to the receiver by using internet. Okay, तो जबकि हम वॉइस मेल में वॉइस मैसेजेस को सेंडर से रिसीवर के पास भेज रहे हैं तो किस तरह का प्रोटोकॉल यूज करेंगे, VoIP प्रोटोकॉल यूज करेंगे। VoIP means voice over internet protocol. अभी आते हैं चैटिंग के बारे में। चैटिंग के बारे में तो सबको पता है। What is chatting? Chatting means the talking to other people who are using the internet at the same time. हम जिस टाइम में INTERNET यूज कर रहे हैं वही सेम टाइम में कोई और अगर सोशल मीडिया ऑन किया है INTERNET यूज करके, तो वहां पे जो बातचीत होता है मैसेजेस के फॉर्म में, उस टेक्निक को, उस मेथड को हम बोलते हैं chatting. Chatting is a method in which we talk with someone else in the form of messages. Okay, तो पता चला चैटिंग क्या है। अभी आते हैं आईआरसी के बारे में। आईआरसी क्या है? आईआरसी का full form internet relay chat. So ये एक मास कम्युनिकेशन, एक ग्रुप कम्युनिकेशन टेक्निक है, ग्रुप कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है, जिसको मेनली हम यूज करते हैं different type of large size of organisations में। क्या करने के लिए? Group communication, group discussions, group मतलब कोई भी एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को एट ए टाइम अगर मल्टीपल नंबर ऑफ यूजर्स के पास भेजना है तो वहां पे हम यूज करते हैं जिस तरह की टेक्नोलॉजी, उसको बोलते हैं आईआरसी। ओके, सो आईआरसी का फुल फॉर्म है इंटरनेट रिले चैट। ये एक multi user multi channel mass chatting system है जहां पे हम multiple number of servers, multiple number of client को अलाउ करते हैं कनेक्ट होने के लिए और at a time multiple number of users के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए अलाउ करते हैं। जिस तरह के नेटवर्क में उसको हम बोलते हैं आईआरसी नेटवर्क। ओके, उसके बाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, जैसे कि हम वीडियो कॉल करते हैं उसके, उसी को ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग बोलते हैं। उसको और एक नाम से बुलाते हैं ITS. ITS means internet telephony system.
इंटरनेट के माध्यम से किसी को अगर हम टेलीफोन करते हैं, उस तरह के सिस्टम को हम बोलते हैं internet telephony system. तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने के लिए दोनों एंड यूजर्स के पास क्या होना चाहिए? कैमरा होना चाहिए, माइक्रोफोन होना चाहिए, स्पीकर होना चाहिए। अगर इतना है तो इजीली हम क्या कर सकते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं। और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके हम क्या कर सकते हैं, किसी के साथ बात कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं। ओके, समझ आ गया? तो पता चला वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है। अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में जिसका नाम है यूआरएल। सो ये यूआरएल क्या है? कभी भी इंटरनेट में आप कुछ भी इंफॉर्मेशन सर्च कर रहे हो, सो एड्रेस बार में आपको जाना है और एड्रेस बार में देखना एक पाथ या फिर एक लिंक होगा, जिस पाथ या फिर जिस लिंक को हम क्या बोलते हैं, यूआरएल। यूआरएल का फुल फॉर्म है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। सो ये यूआरएल क्या है? यूआरएल एक एड्रेस है या फिर एक पाथ है, जिस पाथ को यूज करके हम यूनिकली इंफॉर्मेशन को इंटरनेट में फाइंड कर सकते हैं। जैसे कि आप एक Website बना रहे हो, ओके, सो उस पर्टिकुलर Website के हर एक Web page का अलग-अलग पाथ होता है, अलग-अलग एड्रेस होता है। सो हर एक यूनिक एड्रेस को हम क्या बोल सकते हैं, हर एक यूनिक पाथ को हम क्या बोल सकते हैं, यूआरएल। सो एक यूआरएल का सपोज एक एग्जांपल लेते हैं यूआरएल का, जैसे कि सपोज मैं यहाँ पे एक एग्जांपल लेता हूँ, H T T P W W W dot Google dot com, okay, information technology कुछ भी लिखा है। तो ये एक यूआरएल है। ये जो एड्रेस हम, हम एड्रेस बार में देख रहे हैं ना, इसको हम बोलते हैं यूआरएल। सो यूआरएल का जो फर्स्ट पार्ट होता है, ये फर्स्ट पार्ट होता है सर्विस प्रोटोकॉल। सेकेंड पार्ट जो है ये है Domain name, और उसके बाद हम यूज करते हैं पोर्ट नंबर, जो कि ऑप्शनल है, देने से भी चलेगा, नहीं देने से भी चलेगा। उसके बाद होता है पाथ और क्वेरी, मतलब जो इन्फॉर्मेशन हम सर्च कर रहे हैं वो लास्ट पार्ट में होता है। जिस Website से सर्च कर रहे हैं वो Website होता है यहाँ पे, और किस प्रोटोकॉल को यूज कर रहे हैं यहाँ पे वो होता है फर्स्ट पार्ट में। ओके, सो यूआरएल के बारे में समझ आया, यूआरएल क्या है? URL is the unique path और unique link of a particular information available on internet. Okay, so एक यूआरएल का मेनली डिफरेंट पार्ट होता है। First part is the service protocol, किस तरह के प्रोटोकॉल को यूज कर रहे हैं। Second part is the domain name, third part is the port number and fourth part is the path और क्वेरी। ओके, तो अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है Mobile communication. So mobile communication हमारे वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट वायरलेस कम्युनिकेशन है, जिस कम्युनिकेशन को होल वर्ल्ड में maximum to maximum number of users, millions of users क्या करते हैं, यूज करते हैं। आजकल मोबाइल एक एसेंशियल पार्ट हो गया है जिसके बिना जिंदगी अधूरा सा है। ओके, सो ये मोबाइल फोन सिस्टम या फिर Mobile communication सिस्टम में हम यूज करते हैं सेलुलर सिस्टम को। सेलुलर सिस्टम मतलब क्या, जिस तरह के सिस्टम में हमने हमारे टोटल कवरेज एरिया को, टोटल नेटवर्क को स्मॉल स्मॉल हेक्सागोनल सेल में डिवाइड किया है, और यहाँ पे हम सात तरह के अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज को यूज करके क्या करते हैं, Mobile communication सर्विस को यूजर को प्रोवाइड करते हैं। Okay, so mobile communication system में first generation, generation of mobile communication में हम Mobile communication सर्विस यूजर को प्रोवाइड करते थे बाय यूजिंग एनालॉग सिग्नल।
After first generation of mobile communication, second generation से लेके अब तक हम Mobile communication सर्विस यूजर को प्रोवाइड करते हैं by using digital signal. Okay, so first generation से लेके फिफ्थ जनरेशन तक ये नया नया जनरेशन निकलने का मेन रीजन क्या है? फर्स्ट जनरेशन निकला था फर्स्ट 1980 में, सेकंड जनरेशन निकला 1990 में, थर्ड जनरेशन मार्केट में आया 2000 में, और फोर्थ जनरेशन मार्केट में आया 2010 में एंड फिफ्थ जनरेशन मार्केट में आया अराउंड 2020 में। ओके, सो फर्स्ट जनरेशन से फिफ्थ जनरेशन तक हमने क्या चेंजेस देखा है? चेंजेस ये देखा है कि INTERNET का स्पीड, डाटा ट्रांसमिशन स्पीड ज्यादा फास्टर हो रहा है धीरे धीरे। और यहाँ पे फर्स्ट जनरेशन में अगर देखें तो ट्रांसमिशन स्पीड कितना होता है, 2.4 केबीपीएस से लेके 2.9 केबीपीएस तक। सेकंड जनरेशन में ट्रांसमिशन का स्पीड 171.2 केबीपीएस। थर्ड जनरेशन में ट्रांसमिशन स्पीड मैक्सिमम 21 एमबीपीएस तक गया। फोर्थ जनरेशन में transmission speed maximum 1 Gbps. Okay, and fifth generation में नॉर्मल स्पीड क्या है, 1 जीबीपीएस। तो यहाँ पे एक चीज हम ध्यान पे देख सकते हैं कि धीरे धीरे क्या हो रहा है, ट्रांसमिशन स्पीड, INTERNET का स्पीड हम ज्यादा फास्टर स्पीड में पा पा रहे हैं जितना Mobile communication का टेक्निक धीरे धीरे इंक्रीज होते होते जा रहा है। सो फर्स्ट जनरेशन में Mobile communication सर्विस प्रोवाइड करने के लिए हम यूज करते हैं एफडीएमए टेक्निक को। सेकंड जनरेशन में हम यूज करते हैं सीडीएमए एंड टीडीएमए टेक्नोलॉजी को या फिर टीडीएमए स्कीम को। थर्ड जनरेशन में हम यूज करते हैं सीडीएमए 2000, एज, एचएसडीपीए ऐसे डिफरेंट टाइप ऑफ टेक्नोलॉजी को। फोर्थ जनरेशन में यूज करते हैं एलटीई, वाईमैक्स, वाईफाई ऐसे डिफरेंट टाइप ऑफ टेक्नोलॉजी को। फिफ्थ जनरेशन में हम यूज करते हैं एडवांस एलटीई टेक्निक को। ओके, तो पता चला Mobile communication क्या है, वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट वायरलेस कम्युनिकेशन है। फर्स्ट जनरेशन में हम एनालॉग सिग्नल यूज करके कम्युनिकेशन करते थे, उसके बाद सेकंड जनरेशन से डिजिटल सिग्नल यूज करके कम्युनिकेशन करते हैं। First generation 1980, second generation 1990, third generation 2000, fourth generation 2010, fifth generation 2020। First generation में डाटा ट्रांसमिशन स्पीड 2.4 केबीपीएस से लेकर 2.9 केबीपीएस, सेकंड जनरेशन में 171.2 केबीपीएस मैक्सिमम, थर्ड जनरेशन में 21 एमबीपीएस मैक्सिमम, फोर्थ जनरेशन में 1 जीबीपीएस मैक्सिमम, फिफ्थ जनरेशन में 1 GBPS normally. Okay, then first generation में हम यूज करते हैं FDMA technique mobile communication service provide करने के लिए। सेकंड जनरेशन में CDMA and TDMA, third generation में सीडीएमए 2000, एच एचएसडीपीए, फोर्थ जनरेशन में एलटीई, वाईफाई, वाईमैक्स, फिफ्थ जनरेशन में एडवांस एलटीई टेक्नोलॉजी को यूज करते हैं। पता चला? सो टोटल इस टॉपिक में आज के वीडियो में हमने internet and its application chapter का वो सारे टॉपिक्स को बस उनका बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में ओवरलुक किया, रिवाइज किया, जिस टॉपिक के बारे में ऑलरेडी हम पहले से पढ़ चुके थे। अगर किसी ने आप में से नहीं पढ़ा है internet and its application chapter को, तो उसका लिंक मैंने नीचे दे दिया है कंप्लीट चैप्टर का, जो कि इंडिविजुअल टॉपिक के बारे में पूरा कंप्लीटली डिस्क्रिप्टिवली वहां पे आपको समझा गया है।
यहाँ पे बस एग्ज़ाम के बेसिस में हमने क्या क्या टॉपिक्स हैं इन चैप्टर्स में, बस उसको रिवाइज करने के लिए एग्ज़ाम के बेसिस में हमने यहाँ पे सिर्फ़ सारे टॉपिक्स को लेके रिवाइज किया है। ओके सो आई थिंक आज की क्लास में हमने जितने टॉपिक्स के बारे में डिस्कस किया, सारे टॉपिक्स के बारे में आपको ऑलरेडी आइडिया था और आपको समझ आया कि किस तरह के टॉपिक्स को हम क्यों यूज़ करते हैं, क्यों यूज़ होता है INTERNET में। सो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक्स के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.